Internships can kick start your career. So internship जो आपके career को किक स्टार्ट कर सकती है, आपके career को ग्रो करने में बहुत हेल्प कर सकती है, साथ में आपको लाइफ लॉन्ग बेनिफिट्स भी दे सकती है। So hey everyone, this is Sheetal and I welcome you all on my channel Sheetal Rudraksh. और आज की ये वीडियो उन कैंडिडेट्स के लिए होने वाली है, उन लोगों के लिए होने वाली है जो कि कम्प्लीटली फ्रेशर हैं, जो कि अभी जॉब सर्च कर रहे हैं या फिर ऑलरेडी कोई कोर्स परस्यू कर रहे हैं, कोई डिग्री डिप्लोमा परस्यू कर रहे हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। सो internships कैसे आपको यहाँ पर अपने career में ग्रो करने में हेल्प कर सकती है, कैसे आपको किक स्टार्ट दे सकती है, वो हम बात करेंगे, उसके बारे में मैं आपको डीप में बताने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले कुछ आंकड़े हैं जो मैं आपके साथ में यहाँ पर शेयर करना चाहूँगी। सो, uh, इसकी द टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट अगर आप देखें, वहाँ पर आप देख पाएंगे कि आईआईटी मद्रास में 32% इंक्रीज हुआ है internship में। सो गाइज, आज से 10 साल पहले internship या फिर ट्रेनिंग जो है वही लोग करते थे जो कि कोई मैनेजमेंट डिग्री परस्यू करते थे, एमबीए करते थे, पीजीडीएम करते थे, वही लोग परस्यू करते थे। लेकिन आज के टाइम में एजुकेशन का ये बार जो है ना वो हट गया है। आप अंडर ग्रेजुएट हैं तो भी इंडिया में आपके लिए बहुत सारी internships अवेलेबल होती है। दी इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली 2022 में, यानी कि पिछले साल हर दिन 76,000 स्टूडेंट्स ने internship के लिए अप्लाई किया। और जब कोरोना आया, जब पेंडेमिक आया 2020 में, उस टाइम पे 35% नंबर जो है वो इंक्रीज हुआ उन स्टूडेंट्स का जो कि internship सर्च कर रहे थे। और 76% जो कैंडिडेट्स थे वो कोविड के टाइम पर, पेंडेमिक के टाइम पर ऑनलाइन internship कर रहे थे, वर्चुअल internship कर रहे थे। और एक पते की बात यह है गाइस कि पिछले साल 2022 में जितने भी कैंडिडेट फ्रेशर जॉब के लिए प्लेस हुए, जिन लोगों ने उन जॉब के लिए अप्लाई किया जो कि फ्रेशर्स के लिए अवेलेबल थी, उसमें 65% ऐसे स्टूडेंट प्लेस हुए, 65% ऐसे स्टूडेंट सेलेक्ट हुए जिन्होंने एक या एक से ज़्यादा internship का एक्सपीरियंस अपने रेज्यूमे पे मेंशन किया था। सो, ये बहुत ही बड़ा नंबर है, ये बहुत ही बड़ा आंकड़ा है। सोचिए 65% ऐसे लोग सेलेक्ट हो रहे हैं जो कि ऑलरेडी internship कर चुके हैं। उसका रीज़न क्या है? हर कंपनी ये चाहती है कि उसके पास में एक ऐसा कैंडिडेट आए एटलीस्ट जिसको बेसिक नॉलेज तो हो, जो बेसिक काम तो जानता हो। और बिकॉज आपने internship की होती है तो उस पर्टिकुलर प्रोफाइल की आपको बेसिक नॉलेज से ज़्यादा नॉलेज होती है, तो वो आपको जॉब लेने में, आपका career स्टेब्लिश करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। अब मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताने जा रही हूँ जो कि आपको ज़रूर जानने चाहिए अगर आप एक जॉब सर्च कर रहे हैं, अगर आप अपने career को स्टेब्लिश करना चाहते हैं तो आपको ये पॉइंट्स ज़रूर पता होने चाहिए कि internship करने से आपको क्या बेनिफिट होते हैं। फर्स्ट बेनिफिट होता है फाइंड योर फिट। सो इसके थ्रू, internship के थ्रू आप ये जान पाते हैं कि जिस प्रोफाइल के लिए आप जाना चाहते हैं उसके लिए आप कितना कंपैटिबल है। फॉर एग्जांपल, आपने कंटेंट राइटिंग की internship करी है, सो उसमें आपको ये आइडिया हो जाता है कि आपको टेक्निकल कंटेंट राइटिंग में जाना है या फिर किसी और कंटेंट राइटिंग में जाना है। सिमिलरली अगर आप मार्केटिंग में जाते हैं तो आपको ये पता चल जाता है कि आपको फील्ड मार्केटिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट है, कॉर्पोरेट मार्केटिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट है, या फिर आपको डिजिटल मार्केटिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट है।
सोशल मीडिया मार्केटिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो वहाँ से आप जो है ये चीज़ फाइंड आउट कर पाते हैं कि आप किस प्रोफाइल के लिए फिट है। So here you can find your fit. Second thing guys, यहाँ पर आपका रेज्यूमे हाईलाइटिंग हो जाता है। सो बिकॉज आपको ऑलरेडी एक्सपीरियंस है, आपने काम किया है, प्रैक्टिकल नॉलेज आपको हो गई है, तो आपका रेज्यूमे जब किसी रिक्रूटर के पास जाता है, किसी कंपनी के पास जाता है, तो आपके रेज्यूमे को प्रेफरेंस मिलती है बिकॉज आपके रेज्यूमे में internship मेंशन है, आप ऑलरेडी कहीं काम कर चुके हैं, आपको बेसिक वर्क एथिक्स पता है, आपको इंडस्ट्री के बारे में पता है, आपको थोड़ा बहुत आपके जॉब प्रोफाइल के बारे में पता है, तो आपका रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट होने के चांसेस जो है ना वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तीसरी चीज़ गाइज, आप नेटवर्किंग कर सकते हैं। सो, जब आप internship करते हैं, आप किसी कंपनी में जाते हैं, वहाँ पे लोगों से मिलते हैं, तो वहाँ पर आप जो आपके सीनियर्स होते हैं उनके साथ नेटवर्किंग कर सकते हैं, के साथ और भी इंटर्न्स आते हैं उनके साथ नेटवर्किंग कर सकते हैं। सो, जो नेटवर्किंग है वो बहुत ज़्यादा हेल्प करती है आपको अपनी जॉब जो है उसको क्रैक करने में। सो, नेटवर्किंग का एक बहुत बड़ा रोल है, चाहे आपका वो सोशल मीडिया नेटवर्किंग हो या फिर आपका पर्सनल नेटवर्किंग हो, वो आपको जॉब लेने में बहुत हेल्प करता है। सो internship जब आप करते हैं तो आपका नेटवर्किंग भी जो है वो ग्रो हो जाता है। Fourth and very important point guys, आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बूस्ट हो जाता है। सो बिकॉज आपने ऑलरेडी उस प्रोफाइल का जो एक्सपीरियंस है वो लिया हुआ है, आपने उस प्रोफाइल पर बहुत ज़्यादा डीप में नहीं लेकिन आपने बेसिक काम जो है वो किया हुआ है, तो इस वजह से आपको बेसिक नॉलेज होती है, आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एचआर के प्रोफाइल के लिए जाते हैं और एचआर में internship आपने कर रखी है और जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं बिकॉज आपको बेसिक नॉलेज है, आपको बेसिक चीज़ें पता है। तो यहाँ पर internship करने से आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाता है in comparison to other candidate जो कि internship नहीं करके आए या फिर जिनको नॉलेज नहीं है। सो बेशक आप फ्रेशर है लेकिन आपकी internship जो है ना आपको बूस्ट करती है, आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करती है। Fifth and very important point guys कि जब हमने बात करी internship के बारे में तो हमने हमेशा ये बात करी कि जब आप काम करते हैं तो वहाँ से आप स्किल्स गेन करते हैं। तो यहाँ पर आप जब internship करते हैं किसी भी कंपनी में तो प्रोफेशनल स्किल्स गेन करते हैं। एज आई सेड कि आप एचआर में जा रहे हैं या फिर मार्केटिंग में जा रहे हैं या फिर आप कंटेंट राइटिंग में जा रहे हैं या फिर आप फाइनेंस में जा रहे हैं, प्रोफेशनल स्किल्स जो है ना वो सीखते हैं आप, तो आपकी प्रोफेशनल स्किल्स जो है वो ग्रो हो जाती है, वो इम्प्रूव हो जाती है। एक वो कैंडिडेट जिसने सिर्फ थ्योरेटिकल स्टडी करी है, जिसने सिर्फ पढ़ाई करी है, और एक वो कैंडिडेट जिसने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लिया है, दोनों में से सिलेक्शन उसी कैंडिडेट का होगा जिसका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस ज़्यादा है। सो internship करने से आपको पर्सनल एंड प्रोफेशनल दोनों ही बेनिफिट्स होते हैं। आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो जाता है, आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी अच्छी मिलने लग जाती है, आपका रेज्यूमे हाईलाइटिंग हो जाता है, आपकी प्रोफेशनल स्किल्स जो है वो ग्रो हो जाती है, आपके कॉन्फिडेंस के बेसिस पर, आपके नॉलेज के बेसिस पर आपको सैलरी पैकेज काफ़ी अच्छा मिल जाता है। सो ओवरऑल जो internship है वो आपके career को किक स्टार्ट करता है। सो, ये वीडियो थी आप लोगों को ये समझाने के लिए, आप लोगों को ये मैसेज देने के लिए कि अगर अपने career में ग्रो करना चाहते हैं तो internship जो है एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है उसके लिए। सो, जब भी आपको internship मिले आपको उसको ग्रैब करना चाहिए internship में। I know कि मैक्सिमम टाइम आपको जो स्टाइपेंड मिलता है, लेकिन सिक्स मंथ बाद, थ्री मंथ्स बाद जब आप जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर वो आपको कॉम्पनसेट हो जाता है। सो गाइज आई होप ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड अगर आपके कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे comment बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं कि आपका कोई चॉइस का टॉपिक जो है वो मैं यहाँ पे कवर करूँ तो आप मुझे प्लीज़ comment बॉक्स में बताना। I will be really happy to help you out. I will see you soon with new and informative video. Till then take care and keep supporting me.